नमस्कार। आज का हमारा टॉपिक है रोटी। जी हाँ, रोटी जो हम अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में खाते हैं। तो आज हम देखेंगे कि Ayurved रोटी के बारे में क्या कहता है, क्योंकि रोटी हम अलग-अलग प्रकार के आटों का इस्तेमाल करके बना सकते हैं और उनके गुण भी अलग-अलग होंगे। तो हर रोटी हर प्रकृति के मनुष्य को सूट नहीं करेगी। तो आज हम यही जानने की कोशिश करेंगे कि किस प्रकृति के मनुष्य को किस तरीके की रोटी खानी चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जो भाव प्रकाश ऋषि हुए हैं, वे गेहूँ की रोटी के बारे में जब बात करते हैं तो वे कहते हैं कि जो गेहूँ की रोटी है वो बलकारक है, पुष्टिकारक है, धातुवर्धक है, यानी कि ये हमारे शरीर को ताकत देती है। तो अगर आपको शरीर में ताकत बढ़ाने के लिए कोई रोटी खानी है तो गेहूँ की रोटी आप ज़रूर खाइए, लेकिन ये पचने में भारी है और जिनकी अग्नि या डाइजेस्टिव पावर अच्छी है ये उनको लाभ करती है। अब इसका मतलब ये है कि अगर आपकी पाचन शक्ति कमज़ोर है तो फिर आपके लिए गेहूँ की रोटी नहीं है, तो फिर बेटर यही होगा कि आप गेहूँ की रोटी कम खाएँ अगर आपकी जो अग्नि है वो कमज़ोर है। उसके बाद जो नेक्स्ट है वो ऋषि बात करते हैं जौ की रोटी के बारे में। अब जो जौ की रोटी है उसके बारे में वो कहते हैं कि जौ की रोटी रुचिकारक है, यानी ये टेस्टी है, ये मधुर है, ये मधुर पदार्थों की श्रेणी में आती है, ये पचने में हल्की है। देखिए अब ये इसका जो मुख्य फ़र्क है गेहूं की रोटी से, गेहूं की रोटी पचने में भारी है और जौ की रोटी पचने में हल्की है, और ये बलकारी भी है गेहूं की रोटी की तरह, यानी कि ये इसमें फ़ायदा गेहूं की रोटी का है, लेकिन एक एक्स्ट्रा इसमें फ़ायदा ये है कि पचने में ये हल्की है, यानी कि अगर आपकी पाचक शक्ति ज़्यादा स्ट्रांग नहीं है तो आप गेहूं की रोटी ना खा के जौ की रोटी खाइए। और ये कफ रोगों को भी नष्ट करती है, जबकि जो गेहूं की रोटी है वो कफ कारक है, यानी कफ कारक यानी जैसे जिनको नज़ला, ज़ुकाम, बलगम इस तरीके की तकलीफ़ है तो उनके लिए जौ की रोटी बेहतर है। चलिए उसके बाद बात करते हैं ऋषि चने की रोटी के बारे में। अब चने की रोटी भी उन्होंने कहा है कि ये एक तो रूखी है और ये पचने में भारी है और ये हमारे नेत्रों के लिए यानी आँखों के लिए हितकारी नहीं है, और ये कफ और पित्त और रक्त का रक्त विकारों को नाश करती है। यानी कि अगर आपको कफ रोग है या आपके शरीर में गर्मी ज़्यादा है, पित्त के रोग है, तो आपके लिए चने की रोटी खानी बेटर है। पर क्योंकि ये भारी है तो ये भी आपको ज़्यादा मात्रा में नहीं खानी है, क्योंकि Ayurved में हमेशा ये लिखा जाता है कि यदि कोई पदार्थ भारी भी है लेकिन अगर हम उसको कम मात्रा में स्मॉल क्वांटिटी में लेते हैं तो वो लघु हो जाती है। यानी चने की रोटी आप खाइए लेकिन ज़्यादा क्वांटिटी में मत खाइए, क्योंकि ये भी पचने में भारी होती है।
उसके बाद ऋषि बात करते हैं उड़द के आटे की रोटी। अब उड़द का आटा दो तरीके का हो सकता है, एक तो साबुत उड़द, यानी जिसका छिलका हमने नहीं निकाला है। अगर हम इस तरीके की आटे को पिसवा के और फिर इसकी रोटी का हम इस्तेमाल करते हैं तो इसके गुण अलग होंगे, बजाय कि उस उड़द के आटे की रोटी जिसके हमने पहले छिलका निकाला हुआ है। तो यदि छिलके के सहित हम आटा लेते हैं तो ये हमारे शरीर में <clears throat> वायु को उत्पन्न करेगी और ये रूखी है और ये गर्म स्वभाव की है। यानी कि अगर आपको पित्त के रोग हैं, आपके शरीर में गर्मी है, तो ये रोटी आपके लिए नहीं है। हाँ, ये बलकारक ज़रूर है, ये शक्ति देती है और ये जिनकी उन लोगों के लिए सूटेबल है जिनकी अग्नि या जो डाइजेस्टिव पावर है वो स्ट्रांग है। अगर आपकी डाइजेस्टिव पावर वीक है तो उड़द के आटे की रोटी आपके लिए नहीं है। और साथ में जो दूसरी उड़द है, यानी कि बिना छिलके वाली, आप उस रोटी का सेवन कीजिए, क्योंकि जब छिलका उतर जाता है तो उसकी गर्मी निकल जाती है। जो छिलका होता है वो गर्म और भारी होता है। लेकिन जब अगर आप एक ऐसे आटे की रोटी बनाते हैं जो छिलका उतारा हुआ है तो वो कफ और पित्त का नाश करती है। यानी कि अगर आपको कफ या यानी कि बलगम है, साइनस, सर्दी ज़ुकाम या गर, शरीर में गर्मी है, तो आप बिना छिलके वाली उड़द की रोटी खाइए, छिलके वाली आपके लिए नहीं है। तो ये था आज का हमारा टॉपिक, विभिन्न प्रकार के आटों की बनी हुई रोटियों के क्या गुण हैं। तो एक संक्षेप में हम ये कह सकते हैं कि जौ की रोटी सर्वोत्तम है, क्योंकि वो पचने में हल्की और शरीर को ताकत भी देती है। तो एक काम हम ये कर सकते हैं कि जो हम घर में अपने आटा लाते हैं उसके अंदर जौ का आटा मिक्स करके फिर रोटी बनाएँ, जैसे गेहूँ और जौ मिक्स करके उस आटे की हम रोटी खाएं तो वो हमारे लिए अच्छी होगी। तो ये था आज का हमारा topic. Thank you for watching. और अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी है तो आप इसको लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, bye.